अगर आप प्रेग्नेंट हैं और आपको pregnancy में प्राइवेट पार्ट में, वेजाइना में, योनि में दर्द होता है या फिर पेट के निचले हिस्से में एकदम से बहुत ज़्यादा प्रेशर या पेन लगता है, तो क्या इसके कारण है, या फिर अगर ऐसा हो रहा है तो क्या ये खतरे की बात है, कब हमें घबराना चाहिए, कब हमें डॉक्टर के पास जाना चाहिए और क्या घर में कुछ चीज़ें ध्यान रख के आप इससे आराम पा सकते हैं। इन सारी बातों के बारे में आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए देखना, तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, मेजरली पांच कारण हो सकते हैं आपके प्राइवेट पार्ट में पेन होने के या फिर पेट के निचले हिस्से में दर्द होने के। नंबर वन कारण देखिए क्या होता है कि जो आपका यूट्रस है, जो आपकी बच्चेदानी है, जब आप प्रेग्नेंट नहीं होते हो तो उसका जो साइज़ होता है वो एक पियर के जितना होता है, एक नाशपाती के जितना होता है। पर जब आप प्रेग्नेंट होते हो, बेबी बड़ा होता है यूट्रस में, तो उसका साइज़ बढ़ते बढ़ते जो है एक वाटरमेलन, एक खरबूज के जितना हो जाता है। तो देखिए, कोई चीज़ इतनी छोटी थी और एकदम से इतनी बड़ी हो गई, तो वो आपके पेट के अंदर इतनी बड़ी हो रही है, तो आपके पेट के निचले हिस्से में जो है दबाव पड़ता है, इसकी वजह से कई बार आपको ये दर्द होता है। और यूट्रस के बड़ा होने की वजह से जो दर्द आपको हो रहा है ना, ये एक प्रेशर जैसा आपको लगता है, ऐसा लगता है कि कुछ दबाव पड़ रहा है। इसमें बहुत ज़्यादा दर्द नहीं होता है, बट एक प्रेशर जैसा लगता है। ऐसे आपको प्राइवेट पार्ट में भी थोड़ा दबाव फील होता है, पर बहुत ज़्यादा दर्द नहीं होता है। नंबर टू देखिए, pregnancy टाइम में दूसरे या तीसरे महीने से आपकी बॉडी में जो है रिलैक्सिन हार्मोन जो है बढ़ने लग जाता है और ये जो है आपकी बॉडी को प्रिपेयर कर रहा होता है डिलीवरी के लिए। तो इस टाइम में रिलैक्सिन हार्मोन के बढ़ने की वजह से भी कई बार आपके पेल्विक एरिया में या फिर आपके प्राइवेट पार्ट में जो है दर्द होने लग जाता है। नंबर थ्री, कभी-कभी ऐसा भी होता है कि जो रिलैक्सिन हार्मोन आपकी बॉडी में बढ़ रहा है pregnancy टाइम में, ये जो आपके लिगामेंट्स हैं ना, उनको जो है थोड़ा वीक करने लग जाता है, उनको कमज़ोर कर देता है और इसकी वजह से भी आपको पेन होता है। नंबर फोर, अगर pregnancy टाइम में आपकी पेल्विक एरिया की जो मसल्स हैं, अगर उनमें वीकनेस है, उनकी कमज़ोरी है, तो उसकी वजह से भी आपको दर्द हो सकता है। और नंबर फाइव, pregnancy टाइम में कई बार लेडीज़ को जो है कॉन्स्टिपेशन यानी कब्ज़ की प्रॉब्लम हो जाती है और इसकी वजह से भी आपको पेट के निचले हिस्से में दर्द या प्राइवेट पार्ट में पेन हो सकता है। तो ठीक है, अब आपको ये समझ में आ गया होगा कि आपको ये जो दर्द हो रहा है वो किस-किस कारण की वजह से हो सकता है। अब आपको ये समझना जरूरी है कि दर्द तो चलो आपको हो रहा है, तो उसके लिए आप क्या आसान सी चीज़ें कर सकते हैं, कुछ चीज़ें ध्यान में रखकर भी आप अपने इस दर्द को होने से जो है काफ़ी कम कर सकते हैं, इसको रोक भी सकते हैं। नंबर वन, आप पेल्विक फ्लोर एक्सरसाइज कर सकते हैं। ये पेल्विक फ्लोर एक्सरसाइज करने से पहले अपने डॉक्टर से कंसल्ट जरूर करें, क्योंकि देखिए हर pregnancy का केस अलग होता है। ऐसा नहीं है कि डॉक्टर से कंसल्ट करे बिना आप एक्सरसाइज करने लगो और आपको कोई प्रॉब्लम हो जाए, तो डॉक्टर से कंसल्ट जरूर करना है। पेल्विक फ्लोर एक्सरसाइज जो है बहुत सिंपल होती है। आपको फ्लोर पर लेट कर अपने निचले वाले हिस्से को थोड़ा अंदर की तरफ खींचना है, थोड़ी देर रोकना है, फिर छोड़ देना है। दस बार ऐसा करना है, तो इससे आपको इस दर्द में काफ़ी आराम मिलता है।
नंबर टू जो है, आपको पानी ज़्यादा पीना है। देखिए, पानी अगर आप ज़्यादा पियेंगे तो आपको कॉन्स्टिपेशन भी नहीं होगी और कई तरह के जो इन्फेक्शन वगैरह होते हैं ना, यूटीआई वगैरह जो pregnancy में होने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं, वो भी कम होंगे। ये इन्फेक्शन और ये जो कॉन्स्टिपेशन कब्ज़ है, इनके होने की वजह से भी आपको ये दर्द रहता है। तो पानी आपको ज़रूर अच्छे से पीना है, दिन में दो से तीन लीटर पानी तो आप ज़रूर लीजिए। नंबर थ्री, अपने आप को एक्टिव रखें। जितना आप एक्टिव रखेंगे उतनी ही आपकी pregnancy हेल्दी रहेगी। देखिए, जो आपके लिगामेंट्स वीक हो रहे हैं या पेल्विक फ्लोर की मसल्स वीक हो रही हैं, ये इसलिए होती है क्योंकि आप एक्टिविटी नहीं करते हैं। अगर किसी तरह की कॉम्प्लिकेशन तो समझ में आता है कि आपको बेड रेस्ट बोला गया है, पर अगर कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं है तो अपने आप को एक्टिव रखिए, वॉक कीजिए, दिन में कम से कम एक घंटा वॉक कीजिए, आधा घंटा सुबह और आधा घंटा शाम। तो एक्टिव रहने से भी आपको ये पेन कम होगा। नंबर फोर क्या होता है कि आपको बहुत ज़्यादा देर तक खड़े नहीं रहना है। कई बार Pregnant लेडीज़ जो हैं बहुत ज़्यादा देर तक खड़ी रहती हैं या फ़ोन पे बात करते रहते हैं। देखिए, ऐसा नहीं करना है। बहुत ज़्यादा देर तक अगर आप खड़े रहते हैं ना तो उसकी वजह से भी कई बार आपको पेन होने लग जाता है। इसके अलावा पैरों को लटका कर नहीं बैठना है। जब भी आप बैठें तो कोशिश कीजिए कि अपने पैरों के नीचे स्टूल लगा कर बैठें या फिर पैरों को अच्छे से खोल कर टेबल पर रख कर बैठें ताकि आपके पैरों को अच्छा सपोर्ट मिले। ये दो चीज़ें अगर आप ध्यान रखेंगे तो इससे भी आपको दर्द जो है नहीं होगा। नंबर फाइव ध्यान रखना है कि आपको एकदम झटके से नहीं उठना है। ऐसा मैंने बहुत बार आपको बताया है। जब भी उठे तो सपोर्ट लेकर आपको उठना है। अगर कोई चीज़ सपोर्ट के लिए नहीं है तो जो आसपास आपके कोई भी घर के मेंबर्स हैं उनका हाथ पकड़कर या फिर उनका सपोर्ट लेकर आसानी से आपको जो है उठना है। झटके से उठना बैठना नहीं है। ऐसा नहीं करना है कि बेल बजी तो एकदम से उठ के गए। टेक योर टाइम, आराम से आप जो है करवट लीजिए, आसानी से जो है उठना है, एकदम सीधा भी नहीं आपको लेटना चाहिए pregnancy टाइम में। करवट लेकर लेटिए और आराम से सपोर्ट लेकर उठिए और कहीं भी जाइए। झटके से जब आप उठते हैं तो इससे भी आपकी मसल्स खिंच जाती हैं और कई बार आपको इसकी वजह से पेन होता है। और लास्ट चीज़ जो आप कर सकते हैं कि अगर आपको ऐसा लग रहा है कि दर्द जो है ज़्यादा बनता है आपको, तो इस केस में आप गुनगुने पानी से नहाते हैं तो इससे भी आपको आराम मिलता है। मैंने गुनगुना पानी बोला है, बहुत ज़्यादा गर्म पानी नहीं बोला है। गर्म पानी से आपको और आपके बेबी को नुकसान हो सकता है, तो इसलिए हमेशा गुनगुने पानी से ही नहाइए। तो ये तो सारे उपाय हो गए। अब ये जानना जरूरी है कि किस केस में आपको डॉक्टर के पास जाना है और इस चीज़ को बिल्कुल इग्नोर नहीं करना है। नंबर वन, अगर आपको जो भारीपन, जो दर्द लग रहा है उसके साथ साथ आपको ब्लीडिंग या स्पॉटिंग भी हुई है तो ऐसे केस में तो बिल्कुल भी किसी चीज़ का वेट मत कीजिए, अपने डॉक्टर से कंसल्ट कीजिए। और अगर शुरुआत का जो टाइम होता है ना, मतलब फर्स्ट ट्राइमेस्टर, इस टाइम पे अगर आपको ब्लीडिंग होती है तो देखिए मिसकैरेज का खतरा हो सकता है आपको, तो बिल्कुल भी इस चीज़ को इग्नोर मत कीजिए, अपने डॉक्टर से कंसल्ट कीजिए। नंबर टू, देखिए जब आपको पेट के नीचे भारीपन लग रहा है और आपको जो है लेबर पेन जैसा दर्द हो, मतलब बीच बीच में रुक रुक के दर्द आपको उठता रहता है, अचानक से तेज़ दर्द उठता है, तो ऐसे केस में देखिए क्या होता है कि कभी-कभी ना कुछ लेडीज़ को डिलीवरी जल्दी होने का डर रहता है। कि इस केस में क्या करते हैं डॉक्टर कि आपके नीचे टाँके लगाकर जो है आपकी pregnancy को रोकने की कोशिश करते हैं ताकि pregnancy जो है कम से कम आठ या नौ महीने तो लगातार चले, ताकि बच्चे की हेल्थ सही रहे। तो इस केस को भी आपको इग्नोर नहीं करना चाहिए। अगर आपको लेबर पेन जैसा दर्द हो रहा है बीच बीच में और भारीपन भी है तो ये तब भी आपको डॉक्टर के पास जाना चाहिए।
नंबर थ्री, और अगर pregnancy टाइम में अगर आपको उठते बैठते चलते फिरते हमेशा एक चुभन जैसी लगती है और बहुत ज़्यादा परेशान आप हो रहे हैं तो इसमें भी आप अपने डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करें। तो फ्रेंड्स, I hope आपको क्लियर हुआ होगा कि जो आपको प्राइवेट पार्ट में योनि में दर्द हो रहा है, भारीपन फील हो रहा है, उसके कारण क्या है, उसके लिए आप क्या-क्या चीज़ें ध्यान में रख सकते हैं और किस केस में आपको डॉक्टर के पास जाना चाहिए। कोई भी सवाल है तो कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। Thank you for watching.